Hello my dear student, welcome to K K Chauhan vision. आज मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आई हूँ। हम पढ़ रहे हैं प्रतिबिंब की रचना करना, किसके द्वारा? अवतल दर्पण के द्वारा। तो इससे पहले, आज के क्वेश्चन से पहले मैंने आपको एक तो जब वस्तु अनंत पर पड़ी है तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा ये मैंने आपको कराया, और एक मैंने आपको कराया कि अगर वस्तु फोकस पर पड़ी है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। ठीक है, दो मैं करवा चुकी हूँ, अब तीसरा पार्ट उसका करवाने जा रही हूँ कि अगर अवतल दर्पण के सामने कोई वस्तु ए बी है, वो वक्रता केंद्र से परे पड़ी है, beyond the centre of curvature, when object is placed in front of a concave mirror, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ और कैसा बनेगा। Find the nature of the image formed by a concave mirror when the object is placed beyond the center of curvature। ठीक है, तो अब इसका आंसर हम ढूंढते हैं कि अगर कोई वस्तु ए बी है, वो वक्रता केंद्र से परे पड़ी है अवतल दर्पण के सामने, तो उसका प्रतिबिंब जो है ना वो फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में बनेगा, और ये वास्तविक होगा, उल्टा होगा और छोटे आकार में होगा। तो इसको देखते हैं कैसा है, इसकी फ़ोटो से अभी इसको समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। ठीक है, तो ये है हमारा एक अवतल दर्पण। ठीक है, ऐसे बनाएंगे ना अवतल दर्पण को, इसमें पॉलिश कर दी तो इसका अवतल दर्पण का ध्रुव है, ये मुख्य अक्ष है, ये वाला। ठीक है, ये पूरी लाइन मुख्य अक्ष की है और इस पर ये सेंटर ऑफ curvature है और वक्रता केंद्र इसको बोलते हैं, और ये पड़ी है वस्तु ए बी। अब क्वेश्चन भी यही था कि यदि कोई वस्तु ए बी वक्रता केंद्र से परे पड़ी है, मीन्स वक्रता केंद्र से भी दूर पड़ी है, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ और कैसा बनेगा। तो मैंने बोला कि जब अगर यहाँ पे वस्तु पड़ी है तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में बनेगा, ये बन रहा प्रतिबिंब। और फिर मैंने कहा वास्तविक होगा, ये डार्क लाइंस बनाई हुई हैं, एक्चुअल में दोनों लाइंस एक दूसरे से मिल रही हैं। ठीक है, तो ये वास्तविक है। दूसरा मैंने बोला छोटे आकार का, तो आप देख रहे हो ना ये वाला इतना सा वस्तु यहाँ से लेके यहाँ तक है, और ये वस्तु बड़ी है, प्रतिबिंब छोटा है। और देखो वस्तु का जो तीर का निशान है वो ऊपर की ओर है, और यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है उसका तीर का निशान नीचे की ओर है, तो उल्टा बन रहा है। यही मैंने पढ़ाया था ना अभी आपको। तो वस्तु अगर वक्रता अवतल दर्पण के सामने वक्रता केंद्र से परे पड़ी है तो उससे एक किरण तो ये निकलेगी, हमने पढ़ा हुआ है ना, अगर कोई किरण मुख्य अक्ष के समांतर आ रही है तो वो फोकस में से गुजरती है, ये रूल हमने पढ़ा हुआ है।
और अगर कोई किरण, प्रकाश की किरण वक्रता केंद्र में से गुजरती है तो वापस वक्रता केंद्र में से वापस चली जाती है। ये भी रूल हमने पढ़ा हुआ है। आप देखो कि ये जो रे आ रही थी मुख्य अक्ष के समांतर फोकस में से जब जा रही थी तो ये और ये वाली किरण एक दूसरे को इस बिंदु पर काट रही है। कि, किस बिंदु पर काट रही है? देखो इस पॉइंट पर काट रही है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है ये वाला, ठीक है। इस प्रतिबिंब को ए डैश नीचे लिखेंगे, बी डैश ऊपर लिखेंगे। कहाँ बन रहा है? एक तो फोकस और एक वक्रता केंद्र के बीच में बन रहा है। तो आपने ये पिक भी बनानी है और इसको लर्न भी करना है, ठीक है। डायग्राम बनाने की प्रैक्टिस करोगे तो अच्छा हो जाएगा। तो हमारा क्वेश्चन अब क्लियर हो गया ना कि यदि कोई वस्तु अवतल दर्पण के सामने जो वक्रता केंद्र से परे पड़ी है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ और कैसा बनेगा? तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में बनेगा। ये वास्तविक होगा, उल्टा होगा और आकार में वस्तु से छोटा होगा। Thank you for watching my video. आप इस वीडियो को देखो, समझो और आगे भी शेयर करो। Thank you.